आज आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं। क्या आपको पता है कि हम आपके हैं कौन मूवी में जो डॉग था वो इंडियन स्पिट्स था? अच्छा, ये आपको पता है? अब ये तो पक्का नहीं पता होगा कि उसका असली नाम टफी नहीं रेडो था, और वो छह साल का था जब शूटिंग हुई थी, और तो और वो मूवी के असिस्टेंट डायरेक्टर का पेट डॉग था। अब आप सोच रहे होंगे मैं ये सब क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था इंडिया में जिसके बाद इंडियन स्पिट्स की पॉपुलैरिटी अचानक से बढ़ गई। सभी को ये डॉग ब्रीड चाहिए था। अब आप में से कई लोग हैं जो इंडियन स्पिट्स को pomeranian भी बुलाते हैं, जबकि pomeranian एक अलग डॉग ब्रीड है जो दिखती है इंडियन स्पिट्स जैसी बट होती है अलग। आज की वीडियो में हम कंपेयर करेंगे उन डॉग ब्रीड्स को उसी स्टाइल में जैसे हमने लैब्राडोर और इंडियन पराय डॉग को किया था, जिसका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपका स्वागत है DogNagri में। इस नगरी में प्रवेश करते ही आपको डॉग से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी, और अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो उन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार जरूर देखिए जाके। अब दोनों ब्रीड्स को कंपेयर करने से पहले मैं आपको बता दूं कि डॉग्स को कंपेयर करने का मेन उद्देश्य है लोगों को इनके बारे में सही इंफॉर्मेशन देना, जिससे वो सही डिसीजन ले सके डॉग पालने से पहले। हमारा इंटेंशन बिल्कुल नहीं है किसी डॉग ब्रीड को नीचा दिखाने का। अब इंडियन स्पिट्स दो तरह के होते हैं, एक स्मॉलर इंडियन स्पिट्स और एक ग्रेटर इंडियन स्पिट्स। आज के वीडियो में हम स्मॉलर इंडियन स्पिट्स को कंपेयर करेंगे pomeranian से, क्योंकि दोनों स्मॉल डॉग ब्रीड हैं, जबकि greater Indian Spitz medium dog breed की कैटेगरी में आता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं बिल्ड एंड लुक्स की। pomeranian dog ब्रीड एक स्मॉल कैटेगरी का डॉग है जिसकी एवरेज हाइट नौ इंच और वेट लगभग तीन के जी का होता है। वहीं इंडियन स्पिट्स की भी एवरेज हाइट करीब नौ इंच और वेट लगभग छह के जी तक हो सकता है। लुक्स के मामले में दोनों इतने सिमिलर हैं कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं दोनों में। दोनों को अगर आपको डिफरेंशिएट करना है तो आप उसकी मजल को देखिए। इंडियन स्पिट्स की मजल लंबी होगी, वहीं pomeranian की छोटी और अंदर धसी हुई होगी। दोनों में इतनी सिमिलैरिटी है कि दोनों को दस में से नौ पॉइंट्स मिलेंगे अपने क्यूट लुक्स के लिए। pomeranian की फर लंबी और सॉफ्ट होती है, जिसको मेंटेन करने के लिए एवरेज ग्रूमिंग की जरूरत पड़ती है, और इनकी फर थोड़ी ऑयलियर भी होती है, जिससे इन्हें टाइम टू टाइम बेदिंग की जरूरत पड़ती है, इसलिए इनको मिलेंगे सेवन पॉइंट्स। वहीं इंडियन स्पिट्स के फर pomeranian के कंपैरिजन में छोटी होती है और ये कम ऑयली होती है, जिससे इनको बेदिंग की जरूरत कम पड़ती है, इसलिए इनको मिलेंगे एट पॉइंट्स। अब pomeranian एक फॉरेन ब्रीड है और ये average to cold weather prefer करते हैं, जो कि इंडियन वेदर के लिए उतने सूटेबल नहीं है, इसलिए इनको मिलेगा सेवन पॉइंट्स। वहीं इंडियन स्पिट्स को ब्रिटिशर्स ने काफी सिलेक्टिव ब्रीडिंग करके बनाया है, जो कि इंडियन क्लाइमेट के लिए ज्यादा सूटेबल है एज कंपेयर टू pomeranian, इसलिए इनको मिलेगा nine point out of ten.
pomeranian के अंदर एवरेज एनर्जी लेवल होती है और अगर आपकी लाइफस्टाइल सेमी एक्टिव है तो आपको ये सूट करेगा, इसलिए इसको मिलते हैं एट आउट ऑफ टेन। वहीं इंडियन स्पिट्स की एनर्जी लेवल लो रहती है, इसलिए इनको मिलेगा six out of ten. Pomeranians और इंडियन स्पिट्स दोनों ही काफ़ी इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड हैं और दोनों को ट्रेन करना बहुत आसान है, लेकिन इंडियन स्पिट्स बहुत इंटरेस्ट के साथ ट्रेन होता है क्योंकि इसे नई चीज़ें सीखने में मज़ा आता है, जो कि एक एडवांटेज है। इसलिए pomeranian को मिलते हैं एट पॉइंट्स, वहीं इंडियन स्पिट्स को मिलते हैं nine points out of ten. अब अगर अब तक पांच पॉइंट्स को कंपेयर करें तो इंडियन स्पिट्स थोड़ा सा आगे है pomeranian से, लेकिन अगर आप नेक्स्ट पॉइंट कंसिडर करें जो कि है बार्किंग टेंडेंसी की, तो pomeranian एवरेज बार्कर है, लेकिन वहीं इंडियन स्पिट्स की बार्किंग बहुत ज़्यादा है, इसलिए यहाँ pomeranian को मिलते हैं एट पॉइंट्स, वहीं इंडियन स्पिट्स को मिलते हैं सिक्स पॉइंट्स। अब इस पॉइंट के बाद दोनों ब्रीड्स बराबर आके खड़े हो गए हैं। अब यह देखना है कि आगे आने वाले चार पॉइंट्स में क्या होता है और कौन आगे निकलता है। pomeranian एवरेज वॉच डॉग है, लेकिन गार्डिंग बिहेवियर जबरदस्त है इसकी और ये अपनी टेरिटरी को अच्छे से डिफेंड करते हैं, इसलिए इनको मिलता है नाइन पॉइंट। वहीं इंडियन स्पिट्स वॉच डॉग तो बेहतरीन है, लेकिन इसकी गार्डिंग एबिलिटी उतनी अच्छी नहीं है, इसलिए यहां इसको मिलता है seven point out of ten. Pomeranian dog बच्चों और बुजुर्ग के साथ उतने फ्रेंडली नहीं होते हैं, इसलिए इनको मिलेगा यहां सेवन पॉइंट। वहीं इंडियन स्पिट्स बच्चों और बुजुर्गों दोनों के साथ बहुत ही फ्रेंडली रहते हैं, इसलिए यहां पे इनको मिलेगा nine point out of ten. अब अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आप ये बात समझ गए होंगे कि इंडियन ब्रीड्स हमेशा से ही हेल्दियर रही है as compare to foreign dog breeds, क्योंकि वो यहाँ के वेदर के अनुसार खुद को ढाल चुके हैं। वही बात यहाँ पे भी लागू होती है। pomeranian डॉग को हेल्थ इश्यूज ज़्यादा होते हैं as compare to Indian Spitz, इसलिए pomeranian को मिलते हैं seven points out of ten, वहीं इंडियन स्पिट्स को मिलते हैं nine points out of ten. Pomeranian और इंडियन स्पिट्स दोनों ही डॉग ब्रीड की फूड रिक्वायरमेंट सिमिलर है, लेकिन वेट के विजिट्स के खर्चे जोड़कर pomeranian थोड़े ज़्यादा खर्चीले हो जाते हैं। वहीं अगर बात करें इनकी प्राइस की, तो pomeranian डॉग ब्रीड जो पेट क्वालिटी का होगा वो आपको बारह हज़ार तक पड़ जाएगा और वहीं इंडियन स्पिट्स पेट क्वालिटी का आठ हज़ार तक पड़ जाएगा। इनकी इनिशियल कॉस्ट और मेंटेनेंस को ध्यान रखते हुए pomeranian को मिलेगा सेवन आउट ऑफ टेन और इंडियन स्पिट्स को नाइन आउट ऑफ टेन। अब अगर आप सारे पॉइंट्स को जोड़ेंगे तो आप पाएंगे कि इंडियन स्पिट्स बेटर डॉग है considering Indian weather and lifestyle. इस कंपैरिजन को मैंने बिल्कुल अनबायस्ड रखने की कोशिश की है और दोनों डॉग ब्रीड्स के डिफरेंट ओनर से बात करके ये पॉइंट्स फ्रेम किए हैं। फिर भी अगर आप मेरी किसी पॉइंट से इत्तेफाक नहीं रखते हैं तो यहाँ नीचे कमेंट करके बता सकते हैं या आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डी एम करके बता सकते हैं।
अगर आपको ये कंपैरिजन अच्छा लगा तो आप लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक करके राजपालयम और डॉबरमैन का कंपैरिजन देख सकते हैं। और अगर आपको लैब्राडोर और इंडियन पराय डॉग का कंपैरिजन देखना है तो आप राइट वाली वीडियो पे क्लिक कर सकते हैं। DogNagri में आगमन के लिए आपका धन्यवाद।